नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. जेडीयू द्वारा नागरिकता संशोधन बिल का समर्थन किए जाने को लेकर पार्टी के अंदर घमासान मचा हुआ है। सबसे ज्यादा बेचैन परेशान पार्टी के अल्पसंख्यक नेता और विधायक हैं। जेडीयू के कदावर अल्पसंख्यक नेता मौलाना Gulam Rasool Balyawi समेत पार्टी के चार जनाधार वाले अल्पसंख्यक विधायक नागरिकता संशोधन बिल का पार्टी द्वारा समर्थन किए जाने का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि वो परेशान हैं अपने वोट बैंक को लेकर। Gulam Rasool Balyawi तो मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर अपना विरोध जता चुके हैं। प्रशांत किशोर ने तो पार्टी की चेतावनी को बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया है और गैर बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों से देश की आत्मा, देश के संविधान को बचाने की गुहार लगा दी है और कहा है कि अब आपकी ये जिम्मेवारी बनती है कि आप देश को और उसके संविधान को बचाइए, उसको बचाने के लिए आगे आइए। उन्हें पार्टी अब नसीहत दे रही है, चेतावनी भी दे रही है, लेकिन वो बिल्कुल बेपरवाह दिख रहे हैं। दूसरी तरफ Gulam Rasool Balyawi मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर चुप्पी साध चुके हैं। बलियावी का कहना है कि अब RJD से अल्पसंख्यकों का मोह भंग हो गया था लोकसभा चुनाव के बाद, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जिस तरह से गोलबंदी हुई थी अल्पसंख्यक समाज की बीजेपी के खिलाफ, उस तरह की गोलबंदी यादवों की नहीं हो पाई थी, जिससे मुसलमान नाराज हैं, खफा हैं और वो nitish kumar की तरफ बड़ी उम्मीद के साथ देख रहे थे। लेकिन बीजेपी ने एक बार फिर से nitish kumar को अपने जाल में फंसा लिया है। मौलाना का मानना है कि नागरिकता संशोधन बिल के समर्थन से अल्पसंख्यक निराश हो गए हैं, इसका खामियाजा पार्टी को इस चुनाव में भुगतना पड़ सकता है। बलियावी के खिलाफ पार्टी द्वारा अनुशासनात्मक कार्रवाई किए जाने की चर्चा भी हवा में है, लेकिन सूत्रों की माने तो ऐसा करने पर बलियावी को गले लगाने के लिए RJD के नेता तैयार बैठे हैं। पार्टी के फैसले का विरोध करने को लेकर जेडीयू का शीर्ष नेतृत्व द्वारा बागी उम्मीदवारों के खिलाफ जल्द से जल्द बड़ी कार्रवाई किए जाने की खबर हवा में है और जेडीयू के द्वारा कार्रवाई किए जाने का इंतजार RJD के नेताओं को है। RJD नेताओं ने मौलाना Gulam Rasool Balyawi से संपर्क साधना भी शुरू कर दिया है। हालांकि बलियावी इस खबर को अफवाह बता रहे हैं और उनका कहना है कि वो पार्टी में थे, पार्टी में रहेंगे। उन्होंने पत्र के जरिए अपनी बात पार्टी के नेता के सामने रख दिया है, उन्हें अब इस बारे में कुछ भी नहीं कहना है। बलियावी चुप हैं, लेकिन अपने पुराने स्टैंड पर कायम हैं। बलियावी ने न सिर्फ cab पर जेडीयू के रुख का विरोध किया है, बल्कि इन्होंने ट्रिपल तलाक के मुद्दे पर भी अपनी पार्टी की राय से अलग हटकर केंद्र सरकार के फैसले के खिलाफ खुलकर अपना विरोध जताया था। तब से ही Gulam Rasool Balyawi सुर्खियों में आ गए थे। सूत्रों के मुताबिक पार्टी इस बार बलियावी को बर्दाश्त करने के मूड में नहीं है, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई करना भी बहुत आसान नहीं है।
एक मजबूत मुस्लिम चेहरे के चलते पार्टी बहुत सोच समझकर कोई फैसला लेना चाहती है बलियावी के बारे में। दरअसल Gulam Rasool Balyawi की पहचान केवल जे डी यू के पूर्व सांसद और एम एल सी के तौर पर नहीं है। बलियावी अपने समुदाय में बेहद लोकप्रिय हैं। जे डी यू के एम एल सी Gulam Rasool Balyawi Bihar में इदारे सरिया के अध्यक्ष भी हैं। वो समय समय पर nitish kumar के लिए चुनाव में अपने समुदाय का वोट भी मांगते रहे हैं। नीतीश कैंप में बलियावी के अलावा भी कई मुस्लिम चेहरे हैं, जिनमें मंत्री खुर्शीद आलम हैं, गुलाम गौस हैं, एम एल सी खालिद अनवर हैं, तनवीर अख्तर हैं। लेकिन Gulam Rasool Balyawi की पहचान एक सशक्त मुस्लिम नेता की है, उनका विकल्प कोई नहीं है। साथ ही अल्पसंख्यकों में भी इनकी जड़ बहुत मजबूत मानी जाती है। दरअसल मौलाना बिहार में इदारे सरिया के अध्यक्ष हैं, इस नाते मुसलमान समाज में बलियावी के मजबूत फॉलोअर भी हैं। कहा जाता है कि इदारे सरिया से जुड़े लोग बेहद कट्टर होते हैं। ऐसे में अध्यक्ष के एक फरमान पर अधिकांश लोग उनके फैसले के साथ खड़े नजर आएंगे। जानकार भी मानते हैं कि बिहार में इमारत सरिया के बाद अकलियतों का एक बड़ा हिस्सा इदारे सरिया का फॉलोअर है, जिनकी बिहार के चुनाव में करीब चार से पाँच फीसदी वोट की हिस्सेदारी है। आर जे डी के साथ पहले से ही अकलियतों का बड़ा हिस्सा खड़ा है। ऐसे में अगर बलियावी आर जे डी कैंप में चले जाते हैं तो यकीनन लालू कैंप की ताकत और बढ़ जाएगी, nitish kumar कमजोर होंगे। nitish kumar एक मजे हुए राजनीतिक खिलाड़ी हैं। जाहिर है उन्हें इस बात का बखूबी अंदाजा है कि मौलाना की अपनी क्या ताकत है और पार्टी को वो कितना फायदा और नुकसान पहुंचा सकते हैं। ऐसे में वो कोई भी ऐसी जल्दबाजी नहीं करेंगे जिसका फायदा आर जे डी को हाथों हाथ मिल जाएगा। nitish kumar के खेमे में मौलाना जैसा कोई और दूसरा मुस्लिम चेहरा भी नहीं है जो बलियावी की भरपाई कर सके। इधर आर जे डी भी मौलाना के लिए बाहें फैलाए बैठा है। अगर जे डी यू उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करता है तो आर जे डी उन्हें अपने साथ लेने में थोड़ी भी देर नहीं करेगा। जाहिर है बलियावी के खिलाफ जे डी यू कोई कार्रवाई नहीं करने जा रही है, तो जो हवा में खबर है कि जे डी यू बलियावी को बख्शने के मूड में नहीं है, उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, पार्टी से उनका निष्कासन हो सकता है, इस खबर में दम नहीं है। खबर यही है कि ठीक है, पार्टी चाहती है कि अब आगे वो विरोध न जारी करें जाहिर करें और बलियावी चुप्पी साध भी चुके हैं, लेकिन अपने स्टैंड पर कायम हैं। और ऐसे में मानकर चलिए कि बलियावी या किसी दूसरे अल्पसंख्यक नेता के खिलाफ पार्टी कोई बड़ी कार्रवाई नहीं करने जा रही है। लेकिन प्रशांत किशोर का क्या होगा, जो गैर बी जे पी शासित राज्यों के सी एम से नागरिकता संशोधन बिल की मुखालफत करने की अपील कर रहे हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन हमारे लिए बहुत मायने रखता है। धन्यवाद।